स्टार्ट वहें किसान जैसा दिख रहा था सो पुलिस वालों ने उसे रोक लिया था पूछताज की थी और वहें वास्ताव में किसान ही निकला था उसकी सगन तहकीकात ने व्यक्ति का सच उभार दिया था सिपाहियों की कारवाई और सूजभूज से बड़े साहब खुश हुए थे सिपाहियों ने फटे नंगे पैरों मैली धूती और उसके उपर जूलते कुर्ते की वजहे से उसे ताड लिया था और फिर रोक कर ऐसे तीके सवाल पूछे थे कि उसको अपनी असलियत सुईकार कर पड़ी थी यह है पुलिस की बड़ी उपलब्दी थी किसान को पहचानना कोई हसी खेल नहीं था शहर के बॉर्डर पर भीड़ वाले इलाके में जहां सब पैंट कमीच पहने आजा रहे हों वहां एक धूती पहने किसान को किसान के रूप में पहचान लेना वास्ताव में पुलिसिया गिद्ध दुरष्टी का पूर्ण प्रमान था पैरा सहब ने पत्रकार वारता बुला कर इस अभुत्पुर्व पकड का देश देशांतर में एलान कर दिया था उन्होंने पत्रकार वारता में कहा था कि पुलिस की चौकसी के चलते किसान पकडा तो गया था प पर अभी तक उसने अपने शहर तक पहुंचने के पीछे की साजिश को नहीं उगला था हर तरह से पूचताच की जा रही थी पर किसान लौक अप में गूंगा सा बैठा पत्राई आखों से अपने सामने जड़ी लोहे की सलाखों को देखे जा रहा था लाठी की चोट खाकर भी उसको दर्द नहीं हो रहा था वैसे हम पुलिस वाले बड़े साहब ने कहा था हिरासत में लिये लोगों को प्रताडना नहीं देते हैं पर वह जिस तरह से पत्थर होकर बैठा था उसको समझाने के लिए हमने हलका बल प्रयोग किया था इस कारवाई का आप लोग गलत मतलब मत लगाईएगा हम सिर्फ देखना चाहते थे उसको दर्द हो रहा है या नहीं वह हर्ड मास का हम जैसा इनसान है या किसान है पैरा साहब ने चाय की चुसकी ली थी और अपनी गोदी में खेलते मीडिया के लिए कुछ बिसकोट उचाल दिये थे यह देखकर उनको अच्छा लगा था कि मीडिया कर्मियों ने उनको हवा में ही लपक लिया था एक भी बिसकोट का टुकडा जमीन पर नहीं गिरा था वे संतुष्ट होकर मुस्कराए थे मीडिया की ट्रेनिंग कारगर रूप से हो रही थी हवा में तैरते बिसकोट लपकना वे सीख गए थे पैरा दोस्तों उन्होंने पत्रकारों से कहा वह बैठा है और चुप है इससे साफ है कि वह जिद्दी है वह थोड़ा बोराया हुआ भी लग रहा है पर यह सब दीगर है मुद्दा यह है कि वह यहां तक पहुँचा कैसे क्या वह खुद आया है या फिर लाया गया है खुद तो वह आ नहीं सकता था उसकी कमर तो पहले ही तोड़ दी गई थी इससे साफ है कि उसको लाया गया है शहर में व्याप्त स्वच्च माहौल को गंदा करने के लिए एक फटीचर को जंडे की तरह गुमाने की साजिश रची गई है किसान को छोड़े साजिश को समझे जंडे का डंडा तो हम निकाल ही देंगे आप साजिश पर जुट जाईए उसको तार-तार कर दीजिए पैरा हम कैसे साजिश ढूंड सकते हैं यह काम तो साहब आपका है एक पत्रकार ने मासूमियत से पूछा था पैरा साहब का मूड खराब हो गया था अरे भाई यह कौन लंपट है इसकी किसने ट्रेनिंग की है उन्होंने जला कर पूछा था अरे तार-तार का मतलब है कहीं का तार कहीं जोड़ दो स्पार्किंग कराओ शौट सर्किट हो जाए विराम कुछ आगवाग लग जाए फिर हाय तौबा मच जाएगी सब कन्फ्यूजड हो जाएंगे विराम कन्फ्यूजन में ही सलूशन है पत्रकार पात सुनकर थोड़े कन्फ्यूज तो जरूर हुए थे पर सलूशन सुनकर उत्साहित हो गए थे साहब का पुराना नुस्का जो हर मर्ज की दवा था कन्फ्यूजन अब भी कारगर था एक्स्पाइरी डेट खत्म होने के बाद भी कन्फ्यूजन की खुराक मुर्दा मुद्दों को जिन्दा कर देती थी और जिन्दों को ऐसा संक्रमित करती थी की कोरोना वाले वेंटिलेटर भी उसकी सांस को नियंत्रित नहीं कर पाते थे जीते जी मरने में उस्ताद थे सहब विराम वैसे भी किसान क्या चीज है जब बिसकुट मिल रहे हो तो अन्न की क्या जरूरत थी सहब कुछ और भी कहने जा रहे थे की बड़े हाकिम का फोन आ गया था फोरन आओ हाकिम ने फर्मान सुनाया था सहब तुरंत चल दिये थे आखिरकार बिसकुट की फुल सप्लाई हाकिम के यहां से ही तो आती थी वास्ताव में साहब सालों से हाकिम की अनुबंद खेती करते थे हाकिम उनसे जमीन तयार करवाता था और फिर उस पर बिसकुट उगाता था सबको फाइदा ही फाइदा था पर अचानक एक बॉडम आ गया था शुकर है जल्दी ही पहचान लिया गया था और अब लॉक अप में बैठा था बिसकुट खाने से मना कर रहा था बीच बीच में कुछ अन अन जैसा बुद्बुदाता था और फिर पत्थरा जाता था साहब ने सिफाईयों से कहा था कि किसी भी तरह गिरफ्त मे आए हुए फटीचर को अगर वे बिस्कुट चका दें तो उसका अन्न का नशा उतर जाएगा किसान धोती से पेंट पर आ जाएगा और साहब के खुशहाल शहर का स्वच बाशिंदा बन जाएगा विराम पर हर प्रयास विफल हो गया था पैरा हाकिम ने साहब से कहा कि किसान को आइसोलेट कर दो ठीक वैसे ही जैसे कोरोना में होता है और लोगों को जोडो विराम उनको बताओ की किस तरह से बिस्कुट उगाना हमारी प्राचीन परंपरा रही है सिंदु घाटी की सब्भेता बिस्कुट की खेती करके विशाल और सम्रद्ध हुई थी किसान अशिक्षित है समझता नहीं है की बिस्कुट उगा कर हम शहर का विकास ही नहीं कर रहे हैं बलकि पुर्वजों की धरोहर को और यशस्वी बना रहे हैं विराम पुरानिक काल में बिस्कुट की खेती के साक्ष बहुतेरे हैं और जिसको इन पर विश्वास न हो वहें पाकिस्तान चला जाए क्योंकि मुवन जोदलो वही हैं और अगर वहां जाने में उन्हें कुछ एतराज हो तो वे सरस्वती नदी सब्वेता की खोज में चल रही खुदाई में श्रमदान शुरू कर दे बिसकोट उगाने का साक्ष उसे वहां कभी ने कभी मिल जाएगा पैरा साहब हाकिम से नय ग्यान पाकर प्रफुलित हुए थे हाकिम ने उनके मन की बात कह दी थी वैसे भी उन्हें बचपन से ही पुराणों के हर भोजपत्र पर बिसकोट ही बिसकोट पिखरे हुए दिखते थे साहब ने गूगल करके बहुत से समेट भी लिये थे पैरा उधर भोर की बेला में किसान उठा था सिपाही हत प्रब देखते ही रहे गए थे और वहें खीकचो को पार करता हुआ सडक पर आ खड़ा हुआ था उसके पत्थर जैसे शरीर में इस पूर्ती आ गई थी उसने साहब की मैंशा जान ली थी वहें अपने खेत के चारो और बाड लगाने के लिए निकल पड़ा था ठीक इसी समय साहब प्राचेन बिसकुट ग्यान का घोटा लगा रहे थे विराम हाकिम की ड्यूटी बजा लाने का वक्त हो गया ग्राम